सभी को मेरा राम राम। आज हम बहुभुज की कुछ प्रश्नों पे चर्चा करेंगे, क्योंकि बहुभुज पे एक वीडियो हमने पहले ही बना रखा है परिभाषाओं पे। परिभाषाएं हमारी क्लियर उसमें हो गई थी, तो और जो प्रश्न बनते हैं जो कि परीक्षा के लिए बहुत ज़रूरी है पढ़ने, क्योंकि परीक्षा में वो आता है, तो उन पे आज हम चर्चा करेंगे। तो शुरू से जो प्रश्न आपको दिखेंगे वो थोड़े आसान से हो सकता है, होते तो इम्पोर्टेंट है पर आपने पढ़े होंगे इसलिए वो आपको आसान लगेंगे। बाद बाद में उनकी इम्पोर्टेंस बढ़ती जाएगी, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का हम पहला प्रश्न पढ़ते हैं कि समानांतर चतुर्भुज के गुणधर्म क्या है। सबसे पहले ये समझते हैं कि समानांतर चतुर्भुज के गुणधर्म क्या है, किसको हम समानांतर चतुर्भुज कहते हैं। तो पहला जो इसका गुणधर्म है कि सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर होता है। तो इसका मतलब है कि अगर सम्मुख भुजाएं जो होती है इसकी, उनका जो जोड़ होता है वो हमेशा बराबर होता है। दूसरा है कि सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होता है, और जो सम्मुख कोण होता है उनका युग्म जो है, जोड़ है, वो भी हमेशा बराबर होता है। और विकर्ण परस्पर समद्विभाजित होते हैं, तो इसके जो विकर्ण होते हैं वो हमेशा परस्पर दो भागों में बढ़ते हैं, समद्विभाजित होते हैं। तो ये हमारा जो है सम समानांतर चतुर्भुज के गुण और धर्म है कि इसकी सम्मुख भुजाएं का युग्म बराबर होता है, सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होता है और विकर्ण परस्पर समद्विभाजित होते हैं। तो ये जो है आपने ध्यान रखना है, परीक्षा में इनमें से कोई सा भी एक आ सकता है, कोई सा भी गुण आपसे पूछा जाता है, दो दे देंगे, तीसरा आपको बताना होगा, तीसरे को आपने राइट क्लिक करना होगा। तो ये आपने बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, परीक्षा में बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है। अगला हम पढ़ते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग डैश होता है। ये आपने बताना है कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, तो वो होता है 360 डिग्री। 360 डिग्री होता है किसी भी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग, उसमें चाहे वर्ग हो, चाहे आयत हो, चाहे समानांतर चतुर्भुज हो, चाहे समलंब चतुर्भुज हो, कोई सी भी चतुर्भुज हो सकती है, उनके जो आंतरिक जो कोण होता है उनका जोड़ होता है 360 डिग्री। अगला हम इसमें पढ़ते हैं कि एक समानांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजाएं समान और समानांतर होती है तथा इसके सम्मुख कोण डैश होते हैं। तो ये आप समझिए इसको प्रश्न को कि एक समानांतर चतुर्भुज है, उसके सम्मुख भुजाएं समान है और समानांतर है तथा इसके सम्मुख कोण डैश होते हैं, तो इसके सम्मुख कोण भी हमेशा समान होते हैं।
अगला है समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर डैश होते हैं। ये हमने अभी गुणधर्म में भी देखा था, पढ़ा था। तो समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित होते हैं, तो यहाँ आएगा समद्विभाजित। अगला है कि समानांतर चतुर्भुज आयत होता है यदि और केवल यदि उसके विकर्ण डैश के हो। अब आप इसको देखिए, दोबारा से मैं पढ़ता हूँ। समानांतर चतुर्भुज आयत होता है। अब सबसे पहले तो दिमाग में लगाइए कि आयत क्या होता है। आयत की परिभाषा यदि आपने पिछले वीडियो में पढ़ी होगी, समझी होगी, तो आप इसको समझ सकते हैं कि आयत क्या होता है। यदि और केवल यदि, पर इसमें इन्होंने कहा है कि यदि कुछ कारण है तभी वो समानांतर चतुर्भुज आयत होता है, यदि उसके अंदर ये चीज़ें होगी, नहीं तो फिर नहीं होगी। तो क्या उसके विकर्ण कैसे होने चाहिए? उसके विकर्ण होते हैं समान लंबाई के। यदि उसके विकर्ण समान लंबाई के है तो ही उसको हम आयत कह सकते हैं, नहीं तो वो आयत नहीं होती। अगला है समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर डैश होते हैं। ये मैंने गुणधर्म में आपको सबसे पहले तभी मैंने आपको गुणधर्म करवाया था। तो समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं। हमेशा इसके विकर्ण जो है वो समद्विभाजित तो होते ही है, लंब भी होते हैं। तो ये आपने ध्यान रखना है। अगला है समानांतर चतुर्भुज वर्ग होता है यदि और केवल यदि उसके विकर्ण बराबर हो तथा परस्पर डैश बनाएं। तो देखो समानांतर चतुर्भुज वर्ग होता है तो कैसे होता है? यदि और यदि कुछ कारण कह रहा है कि यदि वो चीज है, मतलब यदि उसके विकर्ण बराबर हो, एक कारण बता दिया, और यदि परस्पर डैश बनाए तो परस्पर लंब बनाए, यदि वो एक दूसरे पर लंब है तो ही वो समानांतर चतुर्भुज वर्ग होता है। इस तरह के प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं परीक्षा में, तो आपने बड़े ध्यान से इनको नोट डाउन भी करना है और बहुत बार इनको पढ़ना है, तभी ये आपके दिमाग में जो है वो बैठ जाएगा प्रश्न। चलो अगला प्रश्न पढ़ते हैं कि आयत और वर्ग का प्रत्येक आंतरिक कोण डैश होता है। तो आयत और वर्ग की यदि आप परिभाषाएं आपने पढ़ी है और आपको पता है तो आप बता सकते हैं कि आयत और वर्ग का प्रत्येक आंतरिक कोण समकोण होता है। ठीक है, नब्बे डिग्री का इसका आंतरिक कोण होता है तो उसको हम कहते हैं समकोण या नब्बे डिग्री का कोण। आयत और वर्ग के कर्ण डैश होते हैं। आयत और वर्ग के जो कर्ण होते हैं इनको हम विकर्ण नहीं कर्ण कहेंगे। तो आयत और वर्ग में हमेशा कर्ण होते हैं, क्योंकि आयत और वर्ग के जो कोण होते हैं वो नब्बे डिग्री के होते हैं और नब्बे डिग्री वाली आकृति में जो कर्ण बनता है उसको विकर्ण नहीं, उसको हम कर्ण कहते हैं। जो आमने सामने की भुजाओं को मिलाता है, आमने सामने के कोण को मिलाता है, उसको हम कहते हैं कर्ण, तो आयत और वर्ग का के कर्ण जो है वो डैश होते हैं, तो वो हमेशा बराबर होते हैं। अगला है वर्ग और समबहुभुज के विकर्ण एक दूसरे को डैश पर समद्विभाजित करते हैं। वर्ग और समचतुर्भुज के विकर्ण, अभी हमें विकर्ण क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि समचतुर्भुज कह रहा है और समचतुर्भुज में कोण नब्बे डिग्री के नहीं होते हैं, तो ही यहाँ मैंने विकर्ण कहा है। तो वर्ग और समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को डैश पर समद्विभाजित करते हैं, तो ये करते हैं समकोण पर, बीच में जो जहाँ पे समद्विभाजित होंगे वहाँ पे हमेशा समकोण बनता है। अगला है कि एक ही आधार और एक ही ऊंचाई के समानांतर चतुर्भुज का डैश समान होता है। अब ध्यान रखें इसमें कि एक ही आधार है, बराबर आधार है मतलब, और एक ही ऊंचाई है, ऊंचाई भी बराबर है, तो समानांतर चतुर्भुज है ये, ठीक है, एक ही आधार और एक ही ऊंचाई का समानांतर चतुर्भुज है, तो उसका डैश समान होता है, तो उसका क्षेत्रफल भी समान होता है। यहाँ आएगा क्षेत्रफल। समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल उसकी किसी एक भुजा और शीर्ष लंब के डैश के बराबर होता है। ये कह रहा है कि समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल उसकी एक भुजा और शीर्ष लंब के शीर्ष जो शीर्ष से जो लंब निकलेगा उस लंब और भुजा के गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ आएगा गुणनफल, यदि उनको गुणा कर दिया जाए तो जो उसका जोड़ आएगा वही समचतुर्भुज का क्षेत्रफल भी होगा। चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के किसी भी युग्म का क्षेत्रफल डैश होता है। चक्रीय जो चतुर्भुज होती है उसके सम्मुख कोणों का युग्म, युग्म मीन्स उनका सम्मुख कोणों का जो जोड़ होगा उस, वो कितने किसके बराबर होगा, 180 डिग्री। तो ये ध्यान रखना, चक्रीय चतुर्भुज से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सम्मुख कोणों का जो क्षेत्रफल होगा, जोड़ उनका होगा, वो होगा 180 डिग्री। अगला हम पढ़ते हैं कि दो बहुभुज समरूप होते हैं। तो कैसे होते हैं? यदि पहला कह रहा है कि उनके संगत डैश बराबर हों, और दूसरा कह रहा है कि उनके संगत भुजाओं की डैश अनुपातिक हों। तो ये दो बहुभुज समरूप मीन्स एक ही रूप के हो सकते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हों। यदि उनके कोण आपस में बराबर है, यहाँ आएगा कोण, तो कोण बराबर है तो वो समरूप है। और यदि उनकी संगत भुजाओं की लंबाई अनुपातिक हो, दूसरे में आएगा लंबाई, तो यदि उनके कोण और लंबाई बराबर है, अनुपातिक लंबाई है और कोण उनके बराबर है, तो ही उस उन दो बहुभुज को हम समरूप कहते हैं। अगला हमारा है, यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग डैश हो तो उसे डैश चतुर्भुज कहते हैं या वो डैश चतुर्भुज होगा। देखिए दोबारा से पढ़ते हैं, यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग डैश हो, मतलब 180 डिग्री हो, तो वह चतुर्भुज डैश चतुर्भुज होगा। तो सम्मुख कोणों का योग, अभी मैंने इससे पिछले दो परिभाषाओं से पिछली मैंने परिभाषा पढ़ी थी कि यदि किसी चतुर्भुज का सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री है तो वो कौन सा चतुर्भुज होता है? वो होता है चक्रीय चतुर्भुज। इससे पहले मैंने दो परिभाषाओं, एक परिभाषा छोड़ के पहले परिभाषा बताई थी कि यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री है तो वो होता है चक्रीय चतुर्भुज। इससे बहुत प्रश्न आते हैं चक्रीय चतुर्भुज से। अगला भी इसी से संबंधित है। अगला हम पढ़ते हैं, एक चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण डैश होते हैं। तो देखिए अभी मैं चक्रीय चतुर्भुज से बहुत सारे प्रश्न आपको बताए, तो इसमें आएगा संपूरक। एक चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण संपूरक होता है। संपूरक की जो परिभाषा है वो मैंने जो लाइन और एंगल के मैंने जो परिभा वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि जिन कोणों का योग 180 डिग्री होता है उसको कहते हैं संपूरक। तो यदि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण संपूरक होते हैं, और वो होते ही क्योंकि उनके दो कोणों का योग जो हमेशा 180 डिग्री होता है। तो इस तरह से ये आपने इसका आंसर निकालना है। अगला हम पढ़ते हैं कि एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल उसके विकर्णों के गुणनफल का डैश होता है। एक सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल उसके विकर्णों से आधा होता है, ये आपने ध्यान रखना है। अगला है इसमें हमारा एक वर्ग के आंतरिक कोणों के कुल जोड़ तथा एक त्रिकोण के आंतरिक कोणों के कुल जोड़ का अंतर डैश होता है। दोबारा से पढ़े इसको आप कि एक वर्ग के आंतरिक कोण और उनका जोड़ कितना होता है, एक वर्ग के आंतरिक कोणों का जोड़ कितना होता है, और एक त्रिकोण मीन्स त्रिभुज के आंतरिक कोणों के कुल जोड़ का अंतर, अंतर मीन्स उनके अंदर डिफरेंस क्या रहेगा। सबसे पहले आप देखिए कि वर्ग के आंतरिक कोणों का जोड़ कितना होता है, एक कितना होता है, 360 डिग्री होता है वर्ग के आंतरिक कोणों का जोड़ होता है 360 डिग्री, और त्रिभुज के आंतरिक कोणों का जोड़ होता है 180 डिग्री। तो अब दोनों में अंतर कितना हुआ, पहला है 360 डिग्री का, दूसरा है, दूसरे का जोड़ होता है, त्रिभुज के जोड़ होता है 180 डिग्री। तो एक 360 में से 180 डिग्री हम घटाते हैं तो अंतर कितना आ जाएगा, 180 डिग्री। तो इसका उत्तर आएगा 180 डिग्री। तो एक वर्ग के आंतरिक कोणों के कुल जोड़ तथा त्रिभुज के या त्रिकोण के आंतरिक कोणों के कुल जोड़ का अंतर 180 डिग्री होता है। तो इसमें आपने उलझना नहीं है। ये इस तरह से आपके प्रश्न जो है आज हम, आज का टॉपिक हमारा यहीं तक था। Thanks for watching my channel drawing study.